इस वीडियो में हम जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहे हैं, ये आपको अच्छे से देखना है, क्योंकि आप जो बुक लिए ना, उससे ये मेरा क्वेश्चन अलग है। और अगर आप मेरे वाला क्वेश्चन पढ़ के जाएंगे तो आपके एग्जाम में निश्चित मिलेंगे, लेकिन अगर आप वहीं बुक वाला पढ़ के जाते हैं तो आपका क्वेश्चन मैच नहीं करेगा, करेगा लेकिन सारा क्वेश्चन मैच नहीं करेगा। अब इसके बीच में क्या है कारण, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेजर फाइव का, इसके पहले मैं मेजर फोर का बता दिया हूँ, ठीक है, और ये मेजर फाइव का बताएंगे। इस क्वेश्चन को बनाने में पूरा मुझे दो घंटा का समय लगा है, सिर्फ क्वेश्चन को लिखने में, ठीक है, सिर्फ क्वेश्चन को लिखने में। अब ऐसा क्यों, मैं भी चाहता तो बुक को उठा लेता, जितने भी सारे बुक में क्वेश्चन दिया गया है, और मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना करके वीडियो अपलोड कर देता, लेकिन नहीं, मैंने तीन साल का पेपर देखा है पिछले साल, जो तीन साल क्या क्या पूछा गया है, और जो खुद का मेरे पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है कि यूनिवर्सिटी किस प्रकार का क्वेश्चन पूछता है, सभी मैंने मिक्स करके यहाँ पे दो घंटा का समय लगा और एक घंटा वीडियो बनाने में टोटल तीन घंटा के बाद ये क्वेश्चन मैंने आपके पास लाया हूँ, ठीक है। आप ऐसा मत समझें कि ये क्वेश्चन नहीं आने वाला, जो मैं आपको क्वेश्चन ये दिया हूँ इसी के अंदर से आपके एग्जाम में आएंगे, और जो आपके पास बुक है उससे भी आप पढ़ के जाओ, आपको खुद पता चल जाएगा कि बुक वाला ज़्यादा मैच किया है कि जो हम बताएं वो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मैच किया है, ठीक है। अब इसका मैं आपको रीज़न बताता हूँ। देखिए, अब बोलोगे कि प्रीवियस ईयर पेपर कैसे मिलेगा, क्योंकि चार साल का ग्रेजुएशन सबसे पहली बार तो हम ही लोग पढ़ रहे हैं, हम ही लोग में चार साल का ग्रेजुएशन स्टार्ट हुआ है। तो देखिए, भले आप चार साल का ग्रेजुएशन पढ़ रहे हैं, लेकिन इसके पहले स्टूडेंट तीन साल का ग्रेजुएशन पढ़ते थे ना, सिलेबस तो सेम थे। जो आपको सिलेबस यहाँ पे पढ़ना है Semester 3 में मेजर पेपर फाइव में, सेम यही सिलेबस स्टूडेंट लोगों को सेमेस्टर वन में पढ़ने होते थे, और वो भी कोर टू में। तो आप जा कर के सर्च कीजिए यूट्यूब में semester one core C O R E core two का पेपर, आपको वहाँ पे देख लीजिएगा कि पेपर में किस किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है, क्योंकि आपको जो सिलेबस में पढ़ा ना वही सेम सिलेबस उन लोगों को सेमेस्टर वन में कोर पेपर टू में पढ़ना था लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। अभी आपको मेजर फाइव में क्या पढ़ना है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, यही सेम सिलेबस पढ़ना था सेमेस्टर वन में स्टूडेंट को कोर टू में। अब देखिए वहाँ पे पेपर में किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया, आपको बुक से एक भी मैच नहीं करेगा, ठीक है। तो इस चीज़ों का आपको ध्यान रखना। तो जो भी मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिया ना, वो पिछले पेपर को देख करके और जो मेरे पास खुद एक्सपीरियंस है वो, ठीक है। अब मैं आपको ज़बरदस्ती नहीं बोल सकता हूँ, मेरे पास जो खुद का एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, जो इतना दिनों तक स्टूडेंट के साथ मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेयर करते आ रहा हूँ। तो ये है semester three major paper five political science important question, जिनका सेशन बाईस से छब्बीस है, और आने वाले भी कोई अगर स्टूडेंट देख रहे हैं तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। देखिए कौन कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है। और अंतिम में मैं आपको पांच और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। पांच और का मतलब एक्स्ट्रा और ऐड नहीं करेंगे, बल्कि इन्हीं में से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हम पांच आपको सेलेक्ट करके दे देंगे। पहले मैं टोटल बता लेता हूँ, ठीक है, कि कौन कौन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद मैं पाँच आपको और इससे जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपको सेलेक्ट कर दूंगा, ठीक है। हालांकि आपको पढ़ के जाना है सारा। पहला क्वेश्चन है, Bharat mein sthaniya swashasan के Vikas पर एक निबंध लिखें। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
उसके बाद नेक्स्ट है दूसरा क्वेश्चन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन की विशेषताओं का वर्णन करें। और एक और है दोस्तों, चौहत्तरवें संविधान संशोधन की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। अब देखिए दूसरा और तीसरा जो क्वेश्चन है वो दोनों आपको एग्जाम में नहीं देगा। 99% चांस है कि आपका तिहत्तरवें संविधान संशोधन की विशेषताओं का वर्णन करें, ये क्वेश्चन देगा। एक परसेंट चांस है कि तिहत्तरवें वाला ना दे करके चौहत्तरवें वाला दे दे। तो सबसे ज़्यादा आपको फोकस कर लेना है तिहत्तरवें वाला पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। ग्रामीण स्थानीय स्वशासन के गठन और शक्तियों की विवेचना करें, ठीक है। ग्रामीण स्थानीय स्वशासन के गठन और शक्तियों की विवेचना करें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फाइव नंबर है, जन सहभागिता से आप क्या समझते हैं? जन सहभागिता से आप क्या समझते हैं? प्रशासन में इसके महत्व की विवेचना करें, या तो फिर स्थानीय स्वशासन में जन सहभागिता, इस प्रकार से भी क्वेश्चन दे सकता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका फाइव क्वेश्चन। उसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, झारखंड में ग्रामीण स्थानीय स्वशासन में महिला आरक्षण की स्थिति और संभावना का परीक्षण करें। ये आपका क्वेश्चन हो गया सिक्स नंबर। झारखंड में ग्रामीण स्थानीय स्वशासन में महिलाओं का आरक्षण स्थिति और संभावनाओं का परीक्षण करने के लिए देगा। उसके बाद सेवन नंबर, स्थानीय स्वशासन के स्वायत्तता से आप क्या समझते हैं? कंफ्यूज मत होइएगा, स्थानीय स्वशासन के स्वायत्तता से आप क्या समझते हैं। एंड नेक्स्ट है eight number, Balwant Rai Mehta committee के प्रमुख प्रावधानों की विवेचना करें। एंड नाइन नंबर है दोस्तों, नगर पालिका क्या है, इसके कारण शक्तियों का वर्णन करें, इसके कार्य और शक्तियां, सॉरी इसको टाइपिंग करने में मिस्टेक हो गया, ठीक है। इतना मैंने क्वेश्चन को देखा कि सारा क्वेश्चन आधा हमको कि किस किस प्रकार का है, ठीक है। तो नगर पालिका क्या है एवं इसके कार्य और शक्तियों का वर्णन करें, ठीक है। एंड टेन नंबर है झारखंड में नगर निगम के गठन, शक्ति और कार्य का वर्णन करें। ये टेन नंबर क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन है जो लॉन्ग टाइप्स में पूछे जाएंगे, ठीक है, पंद्रह नंबर में। उसके बाद शॉर्ट टाइप्स क्वेश्चन जो आपको पाँच पाँच नंबर के एग्जाम में देखने को मिल सकता है, तो एक बार आपको इसको देख लेना है क्योंकि एक डेढ़ पेज में लिखना होता है, तो एक बार आप लोग देख लीजिएगा, ये बहुत आसान है, ग्राम पंचायत वगैरह से रिलेटेड है, तो आप लोग समझ जाइएगा, ठीक है। लेकिन जो लॉन्ग क्वेश्चन है उस पर सबसे ज़्यादा फोकस करना, और ये सब चीज़ों को एक बार देख लीजिएगा जो कि पाँच पाँच नंबर में आ सकता है। झारखंड में ग्राम ग्राम पंचायत के बारे में आएगा, या तो फिर राज्य व्यवस्था के बारे में आएगा, या तो फिर लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के बारे में आएगा। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण इंपॉर्टेंट है, ग्राम सभा इंपॉर्टेंट है, एंड नेक्स्ट नगर पालिका के आय स्रोत और नेक्स्ट बारहवीं अनुसूची के कार्य, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए ये हो गया दोस्तों लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन। अब हम मैं बात करता हूँ कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा कौन सा क्वेश्चन लग रहा है। हालांकि मैं आपको सजेशन दूंगा कि सारा पढ़ के जाइए, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट की अगर मैं बात करूँ तो पहला इंपॉर्टेंट है, दूसरा इंपॉर्टेंट है एंड चौथा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद आपका पांचवा इंपॉर्टेंट है एंड आपका छठा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सब जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए ये सब क्वेश्चन को आपको हर हाल में पढ़ के ही पढ़ के जाना है, ठीक है। ये हो गया दोस्तों। और मेजर पेपर फोर का हमको फिर से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाना है, क्योंकि बुक वाला ही मैंने वहाँ पे क्वेश्चन बताया था और अभी मुझे पता चल रहा, ठीक है, जब मैंने प्रीवियस ईयर देखा तो उसी से क्वेश्चन पूछ रहा है, लेकिन उतना मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो हम semester four जो आपका है semester third major paper four political science, इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं एक और दूंगा। हालांकि इसके पहले मैंने जो करवाया उसको आप पढ़िए भी, ठीक है, और उसी टाइप्स का मतलब ज़्यादा आपको चेंजिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।